आपको ट्रैक्टर खरीदना है या थ्रेशर या फिर कोई दूसरा कृषि उपकरण, लेकिन पैसे नहीं है, तो घबराने की कोई बात नहीं। आपके लिए है स्माम मिशन। केंद्र सरकार की किसान कृषि यंत्र सब्सिडी योजना क्या है, इस योजना में आपको कितना पैसा मिलेगा, कैसे आप ये सब्सिडी ले सकते हैं और इसका प्रोसेस क्या है, आप आवेदन कैसे करें, इन तमाम सवालों का जवाब मिलेगा आपको इस वीडियो में। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कुमार पवन और आप देख रहे हैं फ्रीडम फार्मिंग hindi चैनल। खेतीबाड़ी से जुड़ी नई तकनीक जानने के लिए और नए-नए तौर तरीके सीखने के लिए आप डाउनलोड कर सकते हैं freedom app. Freedom app download करने के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है उस पर बस क्लिक कीजिए, फ्रीडम ऐप आपके फ़ोन में डाउनलोड हो जाएगा। और फ्रीडम ऐप पर आप देख पाएंगे आठ सौ से ज़्यादा ऐसे कोर्सेज जो आपकी ज़िंदगी बदल देंगे। ये कोर्सेज खेतीबाड़ी से जुड़े हैं, बिजनेस से जुड़े हैं और पर्सनल फाइनेंस से भी जुड़े हैं। और छह भाषाओं में ये कोर्सेज हैं। छह भाषाएं कौन सी है? hindi, अंग्रेजी के अलावा तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा और मलयालम, ये वो भाषाएं हैं जिनमें कोर्सेज आपको उपलब्ध होंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको बताते हैं कि स्माम योजना का पूरा नाम क्या है। स्माम का अर्थ है sub mission on agricultural mechanization. इस योजना का मकसद किसानों को मशीनी तौर पर सक्षम बनाना है। जो किसान कृषि यंत्र और उपकरण खरीदने में सक्षम नहीं है आर्थिक तौर पर, उन लोगों को केंद्र सरकार स्माम योजना के तहत सब्सिडी दे रही है। इस योजना में कृषि यंत्र की कुल लागत का पचास प्रतिशत से लेकर अस्सी प्रतिशत तक अनुदान केंद्र सरकार दे रही है। यानी कि आपके पास पैसे नहीं है तो घबराने की कोई जरूरत आपको नहीं है। केंद्र सरकार की सब्सिडी का फायदा उठा सकते हैं और अपने लिए ट्रैक्टर, थ्रेशर या कोई भी दूसरा कृषि यंत्र खरीद सकते हैं बिना हिचक के। यदि आप खेत जोतने के लिए कोई कृषि उपकरण खरीदना चाहते हैं तो उस पर खर्च होने वाली राशि का अस्सी प्रतिशत तक हिस्सा केंद्र सरकार खुद वहन करेगी। अगर कोई किसान ट्रैक्टर खरीदना चाहता है तो उसे कुल लागत का पचास से अस्सी प्रतिशत हिस्सा केंद्र सरकार से सब्सिडी के तौर पर मिल जाएगा। इस योजना में ट्रैक्टर, थ्रेशर, हल, डिस्क, रोटावेटर या फिर सुपर सीडर जैसे जो आधुनिक उपकरण है वो भी सब्सिडी पर खरीदे जा सकते हैं। इस योजना का मकसद छोटे और लघु जो किसान हैं उनको आर्थिक तौर पर मजबूत करना है और उनको मशीनें उपलब्ध करवाना है ताकि उनकी खेती बेहतर हो सके और उनकी खेती का मशीनीकरण किया जा सके। दोस्तों, इस योजना में किसान अपनी जरूरत और पात्रता के मुताबिक कोई भी मशीन खरीद सकता है।
सरकार इसके लिए 50 से लेकर 80 प्रतिशत तक आपको subsidy देगी। स्माम subsidy खेती में काम आने वाली मशीनों पर मिलती है, चाहे वो ट्रैक्टर हो या थ्रेशर हो या फिर कोई दूसरा कोई भी कृषि यंत्र। सरकार कोई भी यंत्र smam yojana के तहत आसानी से आप खरीद सकते हैं और इसके लिए सरकार आपको subsidy देती है। इस योजना का मकसद यह है कि जो किसान अपने स्तर पर मशीनीकरण नहीं कर सकते, यानी कि जो अच्छे उपकरण नहीं खरीद सकते, मशीनें नहीं खरीद सकते, उनको सरकार आर्थिक तौर पर मदद देती है, subsidy देती है, अनुदान देती है, ताकि वो लोग आसानी से मशीन खरीद सके, ट्रैक्टर खरीद सके, जिससे उनकी खेती बेहतर हो, काम ज़्यादा अच्छे से हो और किसान खुद आर्थिक तौर पर मजबूत बन सके। स्माम स्कीम के तहत किसानों को खेती के उपकरण आसानी से मिल सकते हैं और इस योजना से किसानों के श्रम और उनके समय दोनों की बचत होगी। खेती करना और खेती में और बेहतरी लाना बहुत आसान हो जाएगा। बेहतरीन साधनों की मदद से किसान अपने ज़मीन का अच्छा उपयोग कर पाएंगे। उनकी खेती के स्तर के साथ ही उनका जीवन स्तर भी सुधरेगा, क्योंकि जब किसान की आय ज़्यादा बढ़ेगी, ज़्यादा अच्छा पैसा उनको मिलेगा, खेती से ज़्यादा कमाई होगी, तो उनका जीवन स्तर पक्के तौर पर सुधरेगा, ऐसा सरकार का मानना है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति श्रेणी के किसानों को अधिक छूट मिलेगी। गरीब किसान भी इसका फायदा उठा सकते हैं और इसका फायदा आसानी से ले सकते हैं। जिनकी भूमि बहुत कम है या फिर जिनके हालात आर्थिक तौर पर बहुत नाजुक है, ऐसे किसान इस योजना का फायदा उठा सकते हैं। महिला किसानों को स्माम योजना में विशेष तवज्जो दी जा रही है। महिलाओं के लिए इस स्कीम में कई ऐसे प्रावधान किए गए हैं जिससे महिला किसानों को ज़्यादा आसानी से subsidy मिल सके और उनको ज़्यादा subsidy देने का भी प्रावधान स्माम मिशन में किया गया है। और इस मिशन का जो मकसद है वो किसानों को मैकेनाइज करना है, उनकी खेती को मैकेनाइज करना है, यानी कि उनकी खेती में मशीनों का उपयोग बढ़ाना है। सरकार ये चाहती है कि जो किसान आर्थिक तौर पर कमज़ोर है या लघु और सीमांत किसान है जो अपने स्तर पर मशीनें नहीं खरीद सकते हैं, वो मशीनें खरीदें, अपनी खेती को बेहतर ढंग से करें, जिससे उनकी आर्थिक स्थिति सुधरे और उनका कंट्रीब्यूशन जीडीपी में ज़्यादा बढ़े। दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि स्माम मिशन है या smam yojana है, इसके लिए आवश्यक डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से हैं। जब आप आवेदन करने जाएंगे तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की आपको ज़रूरत पड़ने वाली है, ये आपको बताते हैं कि कौन-कौन से कागजात आपको चाहिए होंगे। आवेदक किसान का आधार कार्ड होना चाहिए पहचान करने के लिए, क्योंकि जब भी आप किसी योजना के लिए आवेदन करने जाते हैं तो आपकी पहचान मांगी जाती है, तो आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए, वोटर कार्ड आपके पास हो तो बहुत अच्छा है। और किसान की पासपोर्ट साइज फोटो की ज़रूरत पड़ेगी।
और भूमि का विवरण जोड़ते समय जो आपका रिकॉर्ड होता है, जमाबंदी है या खतौनी है, जो भी रिकॉर्ड आपके पास है वो आपके पास होना चाहिए। और भूमि का अधिकार पत्र जो आरओ कहते हैं या जमाबंदी है वो आपको वहां पर दिखाना होगा, उसे जमा करवाना होगा। बैंक की पासबुक आपके पास होनी चाहिए। बैंक पासबुक के पहले पन्ने की जेरॉक्स कॉपी आपको चाहिएगी, जिस पर आवेदक का नाम हो, उसका विवरण हो, उसका एड्रेस हो, सब तमाम जानकारियां जहां पर उसमें दर्ज हो। और किसी भी पहचान पत्र जिसमें Aadhaar card, driving licence, voter ID card हो, पैन कार्ड है, पासपोर्ट है, उनकी फोटोकॉपी आपको चाहिए होगी। इसके अलावा अगर आप अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति से या ओबीसी कैटेगरी से आते हैं तो आपको इस श्रेणी का प्रमाण पत्र है उसकी फोटोकॉपी जमा करवानी पड़ेगी। तो ये वो दस्तावेज हैं जो आपको जमा करवाने होंगे जब आप सब्सिडी के लिए आवेदन करेंगे। तो दोस्तों, स्माम मिशन है वो सरकार का एक महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट है और इसका मकसद उन छोटे किसानों को मशीनी तौर पर मदद उपलब्ध करवाना है जो अपने स्तर पर, अपने लेवल पर मशीन नहीं खरीद सकते, ना ट्रैक्टर खरीद सकते हैं, ना थ्रेशर खरीद सकते हैं, ना ही कोई दूसरे कृषि यंत्र है वो खरीद पाते हैं, क्योंकि उनके पास पैसा नहीं होता है। इसलिए सरकार ने इस योजना में 80% तक सब्सिडी देने का फैसला किया है। यानी कि अगर आप कोई भी उपकरण खरीदते हैं जिसकी कीमत दस हजार रुपये है तो उसमें से आठ हजार रुपये आपको सब्सिडी मिल सकती है। सिर्फ दो हजार रुपये आपको अपने पास से देने होंगे। अगर आप कोई ट्रैक्टर खरीदते हैं जिसकी कीमत पांच लाख रुपए है तो वहां पर आपको ढाई लाख रुपए से लेकर चार लाख रुपए तक की सब्सिडी मिल जाएगी। तो आप सोचिए कि आपको एक लाख रुपए में ट्रैक्टर मिल सकता है। ये सरकार की ये मिशन है, स्कीम है और इस योजना का फायदा सरकार चाहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उठाए, इसलिए आप भी इस योजना का फ़ायदा उठा सकते हैं। आपको बस करना यह है कि इस योजना के लिए आवेदन करना है। अपने पास किसी ई मित्र पर जाइए या फिर आपके गांव में या आपके शहर में जो सरकारी दफ्तर है वहां पर जाकर आप इस योजना के बारे में पता कीजिए, इसके लिए आवेदन आप कर सकते हैं। और ऑनलाइन तरीके से भी इसका आवेदन किया जा सकता है। बस आपको अपने जो इलाके का फैसिलिटी सेंटर है, सुविधा सेंटर है या ई मित्र है, वहां जाकर इस योजना के तहत ऑनलाइन आवेदन आप कर सकते हैं और उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। और इस योजना के लिए अगर आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए, अगर आप ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पा रहे तो आपके जो कृषि पर्यवेक्षक है आपके गांव में या कृषि अधिकारी हैं उनके पास जाकर या कृषि विभाग के जो भी दफ्तर हैं वहां जाकर आप इस योजना के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों, खेतीबाड़ी से जुड़े ताज़ा अपडेट के लिए आप फ्रीडम Farming hindi चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप नई नई टेक्नोलॉजी सीखना चाहते हैं, कम ज़मीन पर, एक एकड़ ज़मीन पर 25 लाख रुपए कैसे कमाने हैं ये सीखना चाहते हैं तो आप ffreedom app डाउनलोड कर लीजिए। अगर आप बहुत कम पैसों में एक कामयाब बिजनेस करना चाहते हैं, एक कामयाब बिजनेसमैन बनना चाहते हैं तो आप ffreedom app डाउनलोड कर लीजिए। अगर आप अपने पैसे को बहुत अच्छे से ग्रो करना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं, कहाँ पर सही इन्वेस्टमेंट आपको करना है और कैसे आपका पैसा बहुत तेज़ी से बहुत ज़्यादा हो जाएगा, बहुत बढ़ जाएगा, ये जानना है तो भी आप ffreedom app डाउनलोड कर लीजिए। ffreedom app डाउनलोड करने के लिए आपको करना बस इतना है कि आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है उस पर क्लिक करना है। ffreedom app आपके फ़ोन में डाउनलोड हो जाएगा और ffreedom app पर आप 800 से ज़्यादा कोर्सेज देख पाएंगे और इन कोर्सेज के ज़रिए आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी, क्योंकि उनमें ऐसे ऐसे कोर्सेज हैं जो आपको बेहतरीन आइडियाज़ देंगे बिजनेस के, खेती के और पर्सनल फिनांस के, जो आपकी ज़िंदगी को आर्थिक तौर पर बेहतर बनाएंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा ये आप हमें ज़रूर बताइएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, ताकि आपके जो दोस्त हैं, जानने वाले हैं, वो भी इस स्कीम का फ़ायदा उठा सकें, इस स्कीम के बारे में ज़्यादा जान सकें। अब दीजिए इजाज़त, नमस्कार।